नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे बिहार के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि आने वाले 24 घंटों के दौरान बिहार का मौसम कैसा रहेगा, बिहार की किन जगहों पर आज बारिश की गतिविधियां होने वाली है, उसके बारे में आपको ताज़ा जानकारी देंगे। साथ में मानसून 2022 के बारे में भी आपको एक विशेष जानकारी दी जाएगी। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि बिहार मौसम की सटीक जानकारी आप तक रोजाना पहुंचती रहेगी। सबसे पहले दोस्तों, अगर हम अभी जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो बादलों की आवाजाही बिहार के दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों के आसपास काफ़ी घनी है। यहाँ पर कई जगहों पर काफ़ी इंटेंसिफाई बादलों का निर्माण हुआ है और अगले कुछ घंटों के दौरान ये बारिश का दायरा दक्षिणी पूर्वी बिहार के क्षेत्रों पर बढ़ेगा और यहाँ पर हल्की मध्यम, कुछ स्थानों पर मध्यम से तेज बारिश की गतिविधियाँ आज दिन भर देखने को मिलेगी। पिछले 24 घंटों की अगर हम कुछ गतिविधियां देखें, पिछले 24 घंटों के दौरान बिहार के तराई वाले क्षेत्रों में कुछ मध्य और दक्षिणी पूर्वी, साथ में राजधानी पटना, भोजपुर, बक्सर, साथ में अरवल के क्षेत्र हैं, जहानाबाद, औरंगाबाद के क्षेत्रों पर भी कुछ बारिश की हलचल हुई। यहाँ पर कई जगहों पर तेज आंधी तूफान के साथ बारिश की गतिविधियां देखने को मिली। आज भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी होने की संभावना है बिहार के दक्षिणी पूर्वी भागों में। यहाँ पर पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, साथ में अररिया, साथ में जो दरभंगा, मधुबनी के क्षेत्र हैं, कुछ सुपौल, समस्तीपुर, वैशाली, साथ में पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी, शिवहर, गोपालगंज, सिवान, सारण, साथ में जो राजधानी पटना के क्षेत्र हैं, नालंदा, जहानाबाद, अरवल, भोजपुर, बक्सर के क्षेत्रों पर भी आज बारिश की गतिविधि देखने को मिल सकती है। वहीं दक्षिणी पूर्वी बिहार के क्षेत्र हैं, यहाँ पर अररिया, पूर्णिया, किशनगंज, साथ में कटिहार और कोसी, खगड़िया, भागलपुर, मुंगेर, लखीसराय, बेगूसराय और बांका, जमुई के क्षेत्रों पर भी आज कुछ बारिश की गतिविधियां दर्ज की जा सकती हैं। दक्षिणी पूर्वी बिहार के क्षेत्रों पर भी हल्की खंड बारिश की संभावना है। एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन यहाँ पर दक्षिणी पूर्वी बिहार के क्षेत्रों पर बना हुआ है और एक ट्रपनुमा गतिविधि भी उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच वाले क्षेत्रों के आसपास बनी हुई। दोनों सिस्टमों के मिले जुले प्रभाव से आज कुछ गतिविधियां बिहार के दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में ज़्यादा रहेगी। दोस्तों, मानसून 2022 की अगर हम बात करें तो मौसम विभाग ने मानसून 2022 के बारे में कहा है कि 15 मई के आसपास अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मानसून दस्तक दे सकता है। तो उसके बारे में भी आपको विस्तार से जानकारी जल्द देंगे, तो आप जुड़े रहिए मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर, आपको सटीक और सही जानकारी मिलती रहेगी। फिलहाल दोस्तों मिलेंगे एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, thank you.